सब्सक्राइब करें हमारी चैनल को और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके।
हेलो स्टूडेंट, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Akshaj Thakrani में। आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ क्लास दसवीं संस्कृत विषय का तृतीय पाठ स्वराष्ट्र गौरवम। तो आइए पाठ पढ़ते हैं। अस्माकं चिंतने राष्ट्रस्य अवधारणा अति प्राचीना विद्यते। हमारे चिंतन में राष्ट्र की अवधारणा है वो क्या है, अत्यंत प्राचीन है। वेदेष्वपि राष्ट्रे राजन्या यजुर्वेद, व्यम राष्ट्रे जागर्याम यजुर्वेद, अहम राष्ट्री संगमनी वसुमनाम ऋग्वेद इत्यादि बहुषु मंत्रेषु राष्ट्र शब्दस्य प्रयोगेन एतत् स्पष्टमस्ति। क्या है कि वेदों में भी आहा आराष्ट्र राजस्य यजुर्वेद, व्यम राष्ट्र जागरण्याम यजुर्वेद, अहम राष्ट्रीय संगमयी वसुनाम ऋग्वेद इत्यादि बहु बहुत से मंत्रों में राष्ट्र शब्द के प्रयोग से यह स्पष्ट है। असम अस्मदीया राष्ट्र संबंधिनी अवधारणा अर्वाचीना पश्चिमागतः इति ये मन्यते ते वस्तुतः भ्रांतमस्ति। हमारी राष्ट्रीय संबंधी अवधारणा नवीन है और पश्चिम से आई है, ऐसा जो मानते हैं वास्तव में वे क्या है, भ्रांता समसंति, यानी कि भ्रमित हैं वे। अस्मादीयं भारतवर्षमेकं चीर पुरातनं सनातनं च राष्ट्र वर्तते। हमारा यह भारतवर्ष एक अत्यंत प्राचीन और सनातन राष्ट्र है। किंतु ऋषि भी मुनि भी कवि भी तत्व चिंतकेश्च केवलं भौतिक भौगोलिकं भौगोलिकं राजनीतिकं च घटक एकमेव राष्ट्रमिति नैव मतम। किंतु यहाँ ऋषियों ने, मुनियों ने, कवियों ने और तत्व चिंतकों ने ने केवल भौतिक, भौगोलिक और राजनीतिक घटक को ही राष्ट्र नहीं माना है। राष्ट्रमिति यदुच्यते तत्र एकं चिंतन सांस्कृतिक घटकं मतम।
क्या है? जो जो राष्ट्र कहा जाता है, वह एक चेतन और सांस्कृतिक घटक माना गया है। वयम इदम राष्ट्रम इदम मन्यामहे, हमें इसे राष्ट्रदेव मानते हैं। एतद् वे भारत अस्माकं दृष्टो न किंचन मर्त्यपिंडो वा भूमंडो वा विद्यते, अपितु भारतभूमिस्ति यथा किल किलोकत अर्थवेदे भारतभूमि पुत्रोऽहं पृथिव्याम। निश्चय ही यह हमारा भारतीय भारत हमारी दृष्टि से, दृष्टि में कोई मृत्युपिंड अथवा भूमंडल नहीं है, अपितु मातृभूमि है। जैसा अर्थवेद में कहा भी गया है, मातृभूमि पुत्रो अहम पृथ्व्याम। क्या है? भूमि मेरी माता है और मैं पृथ्वी का पुत्र हूँ। यथा किलो किलोकत अर्थवेदे मात्रा पुत्र वेदम पृथिव्याम, ऋग्वेदे कथमस्ति पृथिव्यां मातः धो ध्यो मेर पिता। मातृभूमि, पितृभूमि, पुण्यभूमि, धर्मभूमि, कर्मभूमि, देवभूमिश्च इत्यमेव विद्यते विविधे रूपेण पिता मापस्ति भू भूभवन मोहिनी इयम् अस्माकं भारतमाता। राष्ट्र संबंधिना राष्ट्र राष्ट्रीयता संबंधिन राष्ट्र गौरव संबंधिन राष्ट्रभक्ति संबंधिन केचन श्लोकाः अस्मिन् पाठे संकलिताः अस्ति। मातृभूमि, पितृभूमि, पुण्यभूमि, धर्मभूमि, कर्मभूमि और देवभूमि इत्यादि विविध रूपों से संसार के मन को मोहित करने वाली यह भारत हमारी भारतीय हमारी भारत माता स्थित है। राष्ट्र संबंधी, राष्ट्रीयता से संबंधित संबंधित राष्ट्र गौरव संबंधी और राष्ट्रभक्ति संबंधी कुछ श्लोक इस पाठ में संकलित हैं। तो आइए हम पाठ पढ़ते हैं राष्ट्र गौरव। तो श्लोक पढ़ते हैं, पहला क्या है? उत्तरम उत्तरम यत समुद्रस्य है हिमाद्रिश्चैव दक्षिणम वर्षम तद भारतम नाम भारती यत्र स्तंति। आगे इसका अन्वय करेंगे तो सबसे पहले लेंगे हम यत को। यत समुद्रस्य उत्तरम हिमाद्रे च एव दक्षिणम यत्र भारती नाम स्तंति तत् भारतवर्ष नाम है। उत्तरम उत्तर दिशा में, हिमाद्रे हिमालय के पर्वत में, और दक्षिणम दक्षिण दिशा में, और भारती माने भारतीय, और स्तंति माने होते हैं पुत्र या संतान। तो क्या है कि जो समुद्र की उत्तर दिशा में और हिमालय पर्वत की दक्षिण दिशा में भूभाग है, जहाँ भारतीय अर्थात सरस्वती पुत्र है, वही भारत देश है। अब दूसरा नंबर आता है हिमालयात संभारभ्य समारभ्य या वदि इंदु सरोवरम तदम देश निर्मितम देशम हिंदुस्तान प्रक्ष्यते प्रक्ष्यते हिमालयात। अन्वय लिखेंगे तो हिमालयात संभारभ्य इंदु सरोवरम यावत यह देश स्थितः देवनिर्मितम तदेव देश हिंदुस्तान प्रच्यते प्रक्ष्यते यानी कह, कहा जाता है प्रक्ष्यते माने कहा जाता है हिंदू सरोवर माने हिंदू हिंद महासागर देव निर्मित होता है देवताओं द्वारा रचित। तो क्या है हिमालय से लेकर हिंद महासर हिंद महासागर तक का जो भूभाग है हिमालय पर्वत से लेकर के जो हिंद महासागर तक का जो भूभाग है देवताओं द्वारा निर्मित उस स्थान को हिंदुस्तान कहा जाता है। अब आता है तीन नंबर, गायती देवा किल गीतकानी ध्यानस्तु ते भारत भूमि भागे सर्ग अपवर्गः स्पर्ध भाग भूते भवति युवा भूय पुरुषः सुर सुरतावत। क्या है इसका अन्वय करेंगे तो ये विष्णु पुराण से लिया गया है और इसका जब हम इसका अन्वय करेंगे तो देवा किल गीत कानी गायन्ति धन्य तु ते देव पुरुषः सन्ति ये स्वर्ग अपवर्गास्पद बार, भार, मार्गे भूते भारत भूमि भागे सुरतावत भूये भवन्ति ही। गीत का नहीं होता है गीत, और स्वर्ग स्वर्ग अपवर्ग अपवर्ग स्पर्ध भार भूते अर्थात स्वर्ग और मोक्ष की प्राप्ति का जो मार्ग स्वरूप है भारत भू भूमि भागे, भारत के भूभाग में सुरतावत देवता के रूप से भूय माने फिर से, अर्थात कहने का मतलब है देवता जहाँ क्या करते हैं गीत गाते हैं, वे धन्य पूर वे मनुष्य धन्य हैं जो स्वर्ग और मोक्ष की प्राप्ति का मार्ग स्वरूप भारत देश में देवता रूप से अर्थात अथवा स्वर्ग से भी आकर पुनः उत्पन्न होते हैं, यानी यानी कि जन्म लेते हैं। यहाँ देवता लोग क्या आते हैं, देवता लोग भी आने भारत देश में भारत की भूमि पर जन्म लिया है। तो इसलिए कहा गया है वो द, वो मनुष्य धन्य है जो स्वर्ग और मोक्ष की प्राप्ति का मार्ग स्वरूप भारत देश में देवता के रूप में अथवा स्वर्ग से स्वर्ग से आकर पुण्य उत्पन्न होते हैं, यानी कि यहाँ अवतार लेते हैं, देवता लोग भी यहाँ अवतार लेते हैं, तो इसलिए यहाँ इसको पुण्य भूमि माना गया है भारत भूमि को। अब आता है चार नंबर श्लोक, क्या कहता है? संप्राप्य भारते जन्म सत्कर्मषु प्राडमुखम पूयस कलसम हित्वा विषभांड विषभांडम उपासित। यह वृतहाद्रि पुराणम से लिया गया है। इसमें क्या करता है कि <clears throat> अगर हम इसका अन्वय करेंगे तो क्या बन जाएगा इसका अन्वय? भारत जन्म संप्राप्य है अपि यो जनः सत्कर्मेषु प्राणमुखम भवति स पीयूष कलश हित्वा विषांड विषभांडम उपासितम। विषभांडम होता है विष का घड़ा, है ना। तो क्या है? संप्राप्य है। संप्राप्य मीन्स प्राप्त करके, सत्कर्मेषु माने होता है सत्कर्मों के विषय में, और प्राणमुखम लिखा है तो उसका है विमुख या प्रतिकूल। पीयूष कलशम, पीयूष मतलब होता है अमृत, और कलशम इस अमृत के घड़े के, हित्वा मीन्स त्याग करके या छोड़ करके, विष भांडम जहर के पात्र को उपासित स्वीकार किया। अर्थात क्या कहते हैं, भारत देश में जन्म प्राप्त करके जो मनुष्य सत्कर्मों से विमुख होता है, यानी कि इस भारत देश में जो जन्म लेकर के और अच्छे कर्मों से को नहीं करता है, अर्थात सत्कर्मों से विमुख रहता होता है, वह अमृत के घड़े को छोड़कर जहर के पात्र को ग्रहण करने वाला होता है। अब आता है पांच नंबर, क्या कहता है? एतदेश है प्रसुतस्य है सका सका सकाशाद गर्जनम जनमन स्वम स्वम चरित्रम चरित्रम रक्षिणम पृथ्व्या सर्वमानसः। मनुस्मृति में ये कहा गया है, ये श्लोक है मनुस्मृति का। जब इसका हम अन्वय करेंगे तो एत एत देश प्रसूतस्य है अग्रजन्मः शक्षका सकाशात पृथ्व्याम सर्वमानवः स्वम स्वम चरितम श्रेणीक्षण। शिरेक्षण मीन्स होता है शिक्षा प्राप्त करें। एतदर्श प्रसूतस्य इस देश में उत्पन्न हुए अग्रजन्मनम श्रेष्ठ लोगों के, और एका एकाशात पास से सव सव चरित्रम अपने लिए अनुकूल व्यवहार और शिक्षण शिक्षण होता है शिक्षा प्राप्त करें। इस भारत देश में उत्पन्न हुए श्रेष्ठ जनों के पास से पृथ्वी पर सभी मनुष्यों को अपने अपने अनुसार गुण व्यवहार आदि की शिक्षा प्राप्त करनी चाहिए। ये मनुस्मृति का था। अब आता है अज्ञातम का श्लोक है, अपि सर्व, अपि स्वर्णमयी लंका न मे लक्ष्मण रोचते जननी जन्मभूमिशे स्रोगादपि ग्रेशि ये श्लोक भगवान राम ने लक्ष्मण को कहे थे जब क्या था कि <clears throat> सोने की लंका को जीतने पर श्री राम वहाँ रहना नहीं चाहते थे और वे लक्ष्मण से कहते हैं, जब लंका जीत ली राम ने तो लक्ष्मण जी ने कहा, क्यों भैया, ये अयोध्या से भी सुंदर नगरी है, सोने की लंका है, आप ये विभीषण को क्यों दे रहे हो? आप आप इस पर अपना खुद का स्वामी तब क्यों नहीं जमाते हो? हम यहाँ क्यों नहीं रह सकते हैं? तो तब उन्होंने कहा, अपि सर्वपि लंका न में लक्ष्मण रोचते जननी जन्मभूमि से सर्वागदपि ग्रेशसी। अर्थात जब इसका हम करेंगे, अन्वय करेंगे तो क्या बनेगा? हे लक्ष्मण, स्वर्णमयी अपि लंका मैं न रोचते हे जननी जन्मभूमि से सर्वागतपि गरियशि नहीं भवती। यानी कि मैं न रोचते, मुझे अच्छी रुचि का नहीं लगती है, जननी माता गृहशि उससे भी श्रेष्ठ। यानी कि अर्थात कहता है कि हे लक्ष्मण, सोने से निर्मित भी लंका मुझे अच्छी नहीं लगती है। माता जननी, माता जन्मभूमि मातृभूमि, और स्वर्ग स्वर्गादपि यानी कि स्वर्ग से भी बढ़कर गृहशि मानी श्रेष्ठ होती है। यानी कि माता और जन्मभूमि स्वर्ग से भी अधिक श्रेष्ठ होती है, इसलिए मुझे ये लंका नहीं चाहिए। अब आता है सात नंबर। सात नंबर क्या कहता है? अमृत वा वाग्भाग का आचार्य है, अमृत वाग्भाग्य वाग्वाचार्य क्या कहते हैं? राष्ट्र दृष्टिम नमस्यामो राष्ट्र मंगलकारिणीं यया विना न पश्यन्ति राष्ट्रम सब निकट स्थितम। अन्वय करेंगे तो क्या बनेगा? राष्ट्र मंगलकारिणी राष्ट्र दृष्टिम नमस्याम यया बिना सब निकट स्थितापि राष्ट्र न पश्यति। राष्ट्र मंगलकारिणी, राष्ट्र का मंगल या कल्याण करने वाली, नमस्याम नमस्कार करते हैं, सब निकट स्थित अपने स्थित अपने समीप स्थित को न पश्यति नहीं देखते हैं। अर्थात क्या कहता है? राष्ट्र का मंगल करने वाली राष्ट्र दृष्टि को हम नमस्कार करते हैं। राष्ट्र का मंगल यानी अपने देश का जो मंगल चाहते हैं, ऐसी राष्ट्र दृष्टि को हम नमस्कार करते हैं, जिसके बिना लोग अपने निकट स्थित राष्ट्र को भी नहीं देख पाते हैं। ऐसी दृष्टि, ऐसी अगर दृष्टि किसी पास ना हो तो वो अपने निकट, अपने पास में जो राष्ट्र है उसको भी नहीं देख पाती है, वो दूसरे देशों की तरफ खींची चली जाती है, है ना। इसलिए इसे कहा गया है कि ऐसी राष्ट्र मंगल करने वाली राष्ट्र दृष्टि को हम नमस्कार करते हैं। अब आगे आता है तदेव का है ये श्लोक, समान संस्कृतिमिताम यावत ही पितृ पुण्यभू तावितम भूवावृत्य है राष्ट्र एकम निगध्यते। समान संस्कृति मिताम, समान संस्कृति को मानने वाले, यावत ही जितनी पितृभू पुण्यभू पैतृक पवित्र भूमि और तावितम उतनी और भुवम भूमि को आवर्ते है घेर करके और निगध्यते कहा जाता है। तो इसका हम अन्वय करेंगे तो समान संस्कृति मिताम जननाम यावत ही पितृ ही पुण्यभूतावितम भूयम आवर्त्य है एक राष्ट्र निगध्यते। तो एक समान संस्कृति को मानने वाले लोगों को, लोगों की जितनी पैतृक पवित्र भूमि है, एक समान संस्कृति को मानने वाले लोगों की जितनी पैतृक पवित्र भूमि है उतनी भूमि को घेर कर अर्थात उस भाग को एक राष्ट्र कहा जाता है। राष्ट्रम एकम निगध्यते यानी कि एक राष्ट्र कहा जाता है। अब आता है नौमा तदेव से ये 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 भी क्या कहता है, पितृभूतव्यम पुण्यभूतवम द्वयम यस्य न विद्यते तस्य सव सवतवम तत्र राष्ट्र भवितुम न किला हर किला हरति हति। तो अन्वय करेंगे तो पुण्यभूतवम पितृभूत भूतव्यम पुण्यभूतवम इति द्रव्य यस्य न विद्यते तस्य तत्र राष्ट्रे सवत्वम पितु भवितुम न अहितम अहर्ति किल। पितृभूतव्यम होता है पैतृक भूमि का भाव, पुण्यभूतवम पवित्र भूमि का भाव और सवत्वम अपनापन न हरती न हरती नहीं हो सकता। जिसका जहाँ पैतृक भाव और पुण्य भाव दोनों नहीं होते हैं, यानी कि वहाँ कोई उनकी पैतृक भूमि नहीं होती है, यदि उनके माता पिता वहाँ नहीं रहते हैं, या पुण्य भाग उनका कोई पुण्य नहीं किया होता, वहाँ कोई ऐसा भाव ना हो उस राष्ट्र, उसका उस राष्ट्र में अपनत्व का भाव नहीं हो सकता। अर्थात राष्ट्र के प्रति अपनत्व का भाव पैतृक भाव और पुण्यत्व से उत्पन्न होता है।
अपने राष्ट्र के प्रति, अपने देश के प्रति जो प्रेम भाव है, वो पूर्वजों की ही देन मानी गई है। अब आगे आता है, दसवां नंबर है, ये भी तदेव से है। तो ये कहता है, राष्ट्र शो उत्थान पतने राष्ट्र यावन अवलंब्य ही भवत सर्वदा तस्याम छिद क्षिणीयास्तु राष्ट्रीय। राष्ट्रीयान, अब इसका अन्वय करेंगे तो राष्ट्रीयान अवलंब्य ही राष्ट्रस्य उत्थान पतने भवत तस्मात् राष्ट्रीय तो सर्वदा रक्षणीय। राष्ट्रीयान राष्ट्र के निवासियों का अवलंब्य सहारा लेकर के उत्थान पतने, उत्थान और पतन शिक्षिणा शिक्षणीयाम शिक्षित करना चाहिए। राष्ट्र के निवासियों का आश्रय लेकर ही हमेशा राष्ट्र का उत्थान और पतन होता है, यानी कि विकास होना, उत्थान विकास होना, पतन यानी कि अविकसित यानी खत्म हो जाना, खत्म ही हो जाना किसी राष्ट्र का। ये कहाँ, वहाँ के निवासियों का आश्रय लेकर के, उसी राष्ट्र का निवासियों का सहारा लेकर के ही होता है। इसलिए राष्ट्र के निवासियों को हमेशा राष्ट्र भावना की शिक्षा देनी चाहिए। बहुत सर्वदा क्या देनी चाहिए? राष्ट्र की शिक्षा ही देनी चाहिए, राष्ट्र भावना की शिक्षा देनी चाहिए। अब आता है ग्यारह नंबर, अंतिम है, ये चाणक्य द्वारा है। विद्या शस्त्रम च शास्त्रम च दवे विधे प्रतिपत्ति शस्त्रेण रक्षित ही राष्ट्र है और शास्त्र चर्चा पर्वते पर्वत पर्वते। तो अन्वय करेंगे शस्त्रम च शास्त्रम च इति दवे विधे प्रतिपत्नि स्तः। शस्त्रेण राष्ट्रे रक्षित ही संति और शास्त्र चर्चा प्रवृत्ति। प्रतिपति प्राप्ति के लिए राष्ट्र रक्षित राष्ट्र के सुरक्षित होने पर। तो कहता है कि राष्ट्र शस्त्र विद्या और शास्त्र विद्या, ये दो विद्याएं ज्ञान प्राप्ति के लिए हैं। शस्त्र के द्वारा राष्ट्र के सुरक्षित होने पर शास्त्रों की चर्चा करनी चाहिए। शस्त्र के द्वारा अगर राष्ट्र की राष्ट्र सुरक्षित रहेगा तो अभी शास्त्रों की चर्चा हो पाएगी वहाँ। इसलिए तो ये दो जो विद्याएं हैं, शस्त्र और शास्त्र, ये दो विद्याएं अर्जित करनी चाहिए और इन दो विद्याओं की ज्ञान प्राप्ति के लिए है, ये दो विद्या ज्ञान प्राप्ति के लिए है। शस्त्र के द्वारा हम राष्ट्र के सुरक्षित होने पर शास्त्र की चर्चा करनी चाहिए या होनी होगी तभी हो पाएगी। तो ये था हमारा लेसन। अब इसी पार्ट का हम इसी लेसन के आगे क्वेश्चन आंसर करेंगे।